Hello everyone, welcome back to my channel. फर्जी प्रमाण पत्र पर बहाल दो शिक्षकों पर प्राथमिकी। मोतिहारी का न्यूज है, निगरानी अन्वेषण ब्यूरो की ओर से दर्ज कराया गया है मामला। विभाग की आँख में धूल झोंककर वर्षों से फर्जी प्रमाण पत्र पर बहाल गुरुजी पर निगरानी अन्वेषण ब्यूरो ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। इसी कड़ी में निगरानी द्वारा फाइल फोल्डर का जाँच की जा रही है, जिसमें तुरकौलिया प्रखंड के माधोपुर टोला सोहिल छपरा के शिक्षक जयशंकर चौधरी पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है, जो वर्ष 2005 में कार्यरत है। 2005 से ही ये कार्यरत है। जांचों उपरांत निगरानी ने पाया कि उक्त शिक्षक का मैट्रिक प्रमाण पत्र फर्जी है। इसी प्रकार रक्सौल से एक मामला आया है, जिसमें बरियारपुर के शिक्षक सुजीत कुमार पर भी मामला दर्ज हुआ है, जो रक्सौल में वर्ष 2007 से कार्यरत है। उक्त शिक्षक का मैट्रिक में प्राप्तांक जो है मात्र 206 है, जो फेल है मैट्रिक में। लेकिन शिक्षक के प्रमाण पत्र पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा इनके अंक पत्र पर फेक मोहर लगाया गया है। उक्त दोनों शिक्षक के विरुद्ध निगरानी अन्वेषण ब्यूरो मुजफ्फरपुर प्रक्षेत्र के पुलिस उपाधीक्षक कन्हैया लाल ने प्राथमिकी दर्ज कराई है। बता दें कि जिले में विभिन्न प्रखंड में कार्यरत शिक्षकों को निगरानी जाँच के बाद फर्जी प्रमाण पत्र का खुलासा हो रहा है। अब सवाल यह है कि प्रखंड व पंचायत नियोजन इकाई उक्त दोनों फर्जी प्रमाण पत्र पर करीब तेरह वर्षों से कार्यरत शिक्षकों पर कार्रवाई न कर वेतन भुगतान कैसे कर रहा है। इसलिए उक्त शिक्षकों के साथ संबंधित प्रखंड के नियोजन इकाई के विरुद्ध भी जांचों उपरांत कार्रवाई का मामला बन रहा है। तो शिक्षकों पर तो कार्रवाई होगी ही, साथ ही इस नियोजन इकाई पर भी कार्रवाई होगी, क्योंकि इतने दिनों से तेरह साल से कार्यरत है और तेरह साल से इनको वेतन भी मिल रहा था।